Hello friends, welcome to Advaya Institute. तो आज हम लोग क्लास एक एट्थ के लिए जो एक्सपोनेंट चैप्टर है, ठीक है, उसके जो सीसी टेस्ट है ना टू, उसको सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए एक एक करके सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है कि आपको इवेलुएट करना है थ्री पावर माइनस फोर, इसको इवेलुएट करना है। तो क्या सिखाए थे आपको कि इसको लिख लो वन बाई थ्री, जब भी पावर निगेटिव है तो इसको पॉजिटिव बनाओ, पावर फोर हो जाएगा, और ये हो जाएगा one by three to the power four, यानी इसको लिख सकते हो one by three into three into three into three, three three जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री जा eighty one, one by eighty one इसका आंसर हो जाएगा। ये फर्स्ट का फर्स्ट था। फर्स्ट का सेकंड जो है वो बोलता है माइनस फोर का पावर थ्री, तो कितना हो जाएगा, तो इसको माइनस फोर का पावर थ्री को क्या लिख सकते हो, तो देखिए इसको लिख सकते हैं minus four into minus four into minus four. अगर पावर ऑड रहता, माइनस में रहता तो हम उसको रिवर्स करते, लेकिन यहाँ पावर रिवर्स में नहीं है। तो थ्री फोर फोर जा सिक्सटीन और सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, लेकिन पावर ऑड नंबर है इसलिए माइनस में आ जाएगा, सिक्सटी फोर आंसर हो जाएगा इसका माइनस के साथ, ठीक है। तीसरा नंबर थ्री बाई फोर पे पावर क्या है, माइनस टू, तो इसको क्या लिख सकते हो, फोर बाई थ्री का पावर में प्लस टू, और फोर का स्क्वायर बाई थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और थ्री का स्क्वायर नाइन, ठीक है। इसका फोर नंबर क्वेश्चन आइए, माइनस टू बाई थ्री का पावर में फाइव है माइनस के साथ। चलो जब भी पावर माइनस में हो तो उसको क्या करना है, अपने को प्लस में बना लेना है। प्लस में बनाने के लिए क्या करना है, इसको रिवर्स कर लेना है, तो ये हो जाएगा minus three by two power five. अब थ्री को जो फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आने वाला है, थ्री का फाइव टाइम्स, अच्छा थ्री का five times two forty three होगा, और लेकिन ये ऑड नंबर है इसलिए निगेटिव आ जाएगा, और टू का पावर फाइव थर्टी टू हो जाएगा, ठीक है। फोर नंबर हो गया। फाइव नंबर में चलिए, फाइव नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है, five by seven to the power zero, और हम जानते हैं किसी भी नंबर पे पावर जीरो का मतलब वन होता है, किसी भी नंबर पे पावर जीरो का मतलब वन होता है। इसी का सेकेंड नंबर क्वेश्चन अब सॉल्व करते हैं। ये हमको इवेलुएट करना है माइनस टू बाई थ्री का पावर में थ्री और उसका स्क्वायर माइनस का टू, ठीक है। तो सबसे पहले तो ब्रैकेट के अंदर वाला स्मॉल ब्रैकेट में काम कीजिए, तो टू का क्यू, टू का क्यू तो एट आएगा और पावर ऑड नंबर है इसलिए ये माइनस भी आएगा, और थ्री का क्यू कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। अब ये हो गया पावर में स्क्वायर माइनस टू। अब देखो यहाँ से जब इसको रिवर्स कर लो, पावर निगेटिव है इसलिए इसको रिवर्स कर देते हैं, तो minus twenty seven by eight का स्क्वायर। अब देखिए ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर करना है, ट्वेंटी, अच्छा ये स्क्वायर ऑड नंबर नहीं इवन नंबर है तो ये पॉजिटिव आएगा, निगेटिव नहीं आएगा। आप twenty seven into twenty seven कर लो मल्टीप्लाई, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, टू फोर और ये हो जाएगा सेवन टू जा फोर्टीन, फोर एट, सेवन टू जा फोर्टीन, टू टू जा फोर और one five, nine twelve, seven twenty nine, seven twenty nine हो जाएगा। और ये ये चूँकि में इवन नंबर है इसलिए आंसर पॉजिटिव में आएगा। और एट का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटी फोर होता है, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। ये टू नंबर क्वेश्चन था। थ्री नंबर क्वेश्चन आइए, थ्री नंबर बोलता है कि थ्री का power minus one plus six का power minus one divided three by four का पावर में माइनस वन। चलिए इसको सॉल्व कीजिए, इसको लिख सकते हो one by three, negative power है रिवर्स माइनस वन में इसलिए, और इसको ऐसे लिख सकते हो। अच्छा डिवाइडेड, ये पावर निगेटिव है तो इसको रिवर्स करके लिख लो, ठीक है। इन दोनों का एलसीएम कितना होगा, सिक्स थ्री का सिक्स, थ्री टू जा सिक्स टू और वन, और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। अच्छा देखो ये पावर वन है, कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं, इतना ही रहने वाला है, और चूँकि डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं तो ये रिवर्स हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three by six into three by four, three two जा सिक्स यानी थ्री बाई एट, इसका आंसर आ जाएगा थ्री बाई एट। कुछ गड़बड़ नहीं ना हुआ, एक बार सॉल्व करके देख लीजिए। इसका आंसर शायद नहीं मिला, एक मिनट चेक करो, टू बाई थ्री है, क्वेश्चन सही लिखा हमने, थ्री बाई फोर, तो ये one by three one by six, और ये डिवीजन में आया। अच्छा आ, हाँ, पावर निगेटिव को पॉजिटिव बना दिया तो फोर बाई थ्री आ गया, और सिक्स थ्री का एलसीएम सिक्स हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, अब ये मल्टीप्लाई में आया तो थ्री बाई फोर हो गया, थ्री बाई एट आ रहा है। हम्म, इसका आंसर तो थ्री बाई एट आ रहा है। एक बार और चेक कर लेते हैं, आई थिंक इसका आंसर तो सही है, एक बार इसको और चेक करते हैं, अगर गलत हुआ तो यही आएगा। थ्री नंबर क्वेश्चन देखो, थ्री का power minus one plus six का पावर माइनस वन है ना, थ्री का power minus one plus six का पावर माइनस वन, और यहाँ पे डिवीज़न है, और ये three by four to the power minus one है। चलो इसको लिख सकते हो वन बाई थ्री और प्लस में वन बाई सिक्स, ठीक है, और डिवीजन ऐसे ही रहेगा, और इसको रिवर्स कर लेते हैं, फोर बाई थ्री पावर में वन हो गया, तो थ्री सिक्स का एलसीएम सिक्स, थ्री टू जा सिक्स और सिक्स वन जा सिक्स, डिवीजन में फोर बाई थ्री।
है ना। तो टू थ्री बाई सिक्स और ये थ्री बाई फोर, है ना, यानी ये उल्टा होना चाहिए, है ना, लेकिन बुक में यही दिया है। हालांकि जो भी हो इसका आंसर तो थ्री बाई एट ही आएगा, ठीक है। हो सकता है मिसप्रिंट हो बुक तो आप देख लीजिएगा, लेकिन इसका आंसर यही आएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये पावर अगर पॉजिटिव होगा तो आंसर आ जाएगा। Four number, by what number should be इतना भी डिवाइडेड सो that question इतना। तो let the required number be x, let the required number be x. Required number क्या है, एक्स है। तो अगर रिक्वायर्ड नंबर होता है कि what number should be divided, मतलब ये है माइनस टू बाई थ्री का क्यू, इसको किस नंबर से डिवाइड करने पर हमको जो डिविडेंड है, क्वोशेंट है, ये, ये आएगा। चलिए सॉल्व कीजिए। तो ये पावर में निगेटिव है, है ना, और निगेटिव है तो इसको पॉजिटिव बनाओ। इसको पॉजिटिव बनाने के लिए इसको रिवर्स कर दिए और पावर हो जाएगा पॉजिटिव, और डिविडेंड को मल्टीप्लाई लिख दो, है ना। डिविडेंड जो है, आ, जो डिवाइड में है वन बाई एक्स, उसको वन बाई एक्स मल्टीप्लाई में लिख दिए, ठीक है। और ये हो जाएगा, इसको भी रिवर्स करते हैं, फोर बाई नाइन का स्क्वायर हो गया। अब थ्री का क्यू कितना होगा, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, और टू का cube eight into one by x, nine का स्क्वायर एटी वन और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। चूँकि हमको एक्स चाहिए तो एक्स को इधर शिफ्ट करो, minus twenty seven by eight, ये सिक्सटीन ऊपर आ जाएगा और ये एटी वन नीचे आ जाएगा और ये एक्स नीचे का यहाँ आ जाएगा। ये इसका आंसर आ गया माइनस टू बाई थ्री, इसका आंसर सही है और आंसर मिल भी, मैच भी कर गया, ठीक है। ये फोर नंबर था। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन में आते हैं। By what number should be multiply to get इतना, है ना। तो फिर से let the required number be x, let the required number be x. तो रिक्वायर्ड नंबर अगर एक्स है तो क्या करता है, कह रहा है कि इस नंबर को अकॉर्डिंग बाय क्वेश्चन बोल रहा है कि इस नंबर को किस नंबर से मल्टीप्लाई करने पर हमको मल्टीपल जो है वो इतना आएगा, प्रोडक्ट इतना आएगा। तो हमने क्या किया, वो रिक्वायर्ड नंबर को एक्स बोला कि उस नंबर को एक्स से मल्टीप्लाई किए तो ये आ गया। अब इसको क्या लिख सकते हो, ये पावर निगेटिव है तो इसको ऐसा लिख लो one by three into x, और इसको भी लिख दो वन बाई सिक्स। हमको चाहिए एक्स, तो एक्स इक्वल टू ये थ्री ऊपर चला जाएगा, ये थ्री ऊपर जाएगा और ये सिक्स नीचे है और ये वाला माइनस वन नीचे आ जाएगा तो थ्री बाई टू यानी माइनस वन बाई टू इसका आंसर होगा। इसका आंसर हो जाएगा माइनस वन बाई टू, सही है। सिक्स नंबर क्वेश्चन में आइए। सिक्स नंबर क्या बोलता है, इस सभी को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। थ्री फोर फाइव क्या लिख सकते हो इसको, three point four five into ten का स्क्वायर, क्योंकि हमने सिखाया था डेसिमल से पहले एक ही नॉन जीरो डिजिट चाहिए। चलिए दूसरा one eight one two three four, इसको क्या लिखोगे, one point eight into ten पे power one two three four five, है ना। इसी का तीसरा number zero point zero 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 three, इसको क्या लिखना है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः, छः डिजिट आगे ले चलना है तो, लेकिन डेसिमल आगे जा रहा है इसलिए माइनस में आएगा और पीछे जाएगा तो प्लस में आएगा। चलो ये number zero point zero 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 two seven क्या करोगे, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे लिखो two point seven into ten to the power minus का फाइव में, ठीक है। ये था सिक्स नंबर। चलिए सेवन नंबर टिक आउट है, माइनस थ्री का पावर माइनस थ्री, तो सबसे पहले इसको लिखो माइनस वन बाई थ्री और इस निगेटिव पावर को पॉजिटिव बना दो। वन का क्यू करोगे तो पावर और नंबर है तो निगेटिव वन ही आएगा और थ्री का क्यू करेंगे तो ट्वेंटी सेवन, यानी ऑप्शन सी सही है। एट नंबर में आइए, थ्री बाई फोर का माइनस क्यू, जैसे ही पावर माइनस में देखो रिवर्स करके उसको प्लस का क्यू कर दो। अब ये आ गया फोर का क्यू और थ्री का क्यू, फोर का क्यू आ जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटी फोर, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। इसका आंसर हो गया एट का बी नंबर। चलिए नाइन नंबर में आइए, थ्री का पावर माइनस सिक्स डिवाइडेड थ्री का पावर फोर, तो सबसे पहले इसको लिख लो one by three to the power six divided three का पावर फोर, तो वन बाई थ्री का पावर सिक्स और ये मल्टी, यहाँ पे कुछ नहीं, वन मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा नीचे में, तो कितना हो जाएगा वन थ्री का पावर मल्टीप्लाई में पावर क्या होता है ऐड हो जाता है, मल्टीप्लाई में पावर क्या हो जाता है ऐड हो जाता है, यानी सिक्स प्लस फोर यानी वन बाई थ्री का पावर टेन। लेकिन ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, तो इस चीज़ को ऊपर अगर शिफ्ट करते हो तो थ्री का पावर माइनस टेन हो जाएगा और ये ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, ये ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, है ना। टेन नंबर में आई है फाइव बाई ट्वेल्व का पावर माइनस का four into five by twelve का power three x equal to five by twelve का पावर फाइव, ठीक है। और हमको फाइंड करना है एक्स, और हम जानते हैं कि अगर बेस सेम होता है तो पावर को ऐड कर देते हो, तो फाइव बाई ट्वेल्व पावर हो गया minus four plus three x, और यहाँ से फाइव बाई ट्वेल्व का पावर में फाइव। अब बेस सेम है तो पावर को ऐड कर दिए। अब दोनों समय बेस सेम है तो पावर को इक्वेट कर लो। सेम साइड अगर बेस सेम है तो पावर ऐड होगा और दोनों साइड अगर बेस सेम हो जाए तो पावर को इक्वेट कर लो। तो three x equal to five और ये माइनस इधर आया तो प्लस, तो three x equal to nine, तो x equal to nine by three यानी एक्स का value three. Option number D, ten का ऑप्शन डी सही है। एलेवन आइए, three to the by five to the power zero और किसी भी नंबर पे पावर जीरो का मतलब वन, यानी एलेवन का सी सही है। Twelve number, minus six by five to the power minus one, और जब भी पावर माइनस वन है रिवर्स करके लिख दो फाइव बाई सिक्स, लेकिन ये माइनस यहाँ जो है वो रहेगा ही, तो फाइव बाई सिक्स माइनस के साथ ट्वेल्व का डी नंबर सही हो गया, ट्वेल्व का डी नंबर सही है, ठीक है। थर्टीन नंबर में आइए, थर्टीन नंबर क्या है, थर्टीन नंबर बोलता है माइनस वन का पावर में थ्री, तो पावर जो अगर ऑड नंबर है तो ये माइनस वन ही आएगा और थ्री का क्यू कितना होगा ट्वेंटी सेवन, यानी minus one by twenty seven, option number C, thirteen का ऑप्शन सी सही हो गया, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है वो फिल इन द ब्लैंक्स है, fill in the blanks fourteen बोलता है कि zero point sorry three six one two three four, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, तो क्या लिखोगे three point six into ten to the power one two three four five, यहाँ डेसिमल आ गया तो पावर में फाइव। दूसरा क्या है zero point zero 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 one two three, standard form में लिखना है, डेसिमल आगे जा रहा है, पावर निगेटिव में आएगा, इसको लिखोगे वन पॉइंट टू थ्री। अब यहाँ आ गया, कितना आगे गया, एक दो तीन चार पाँच, ten to the power minus का five. Question number four three में आइए, माइनस टू बाई थ्री का पावर माइनस टू, जैसे ही पावर माइनस में आया उसको रिवर्स कर दो, जैसे ही पावर माइनस में आया रिवर्स कर दो, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू और पावर हो गया पॉजिटिव। अब पावर इवन नंबर है, स्क्वायर करेंगे तो पॉजिटिव देगा, यानी थ्री का स्क्वायर नाइन और टू का स्क्वायर फोर। जैसे ही पावर इवन नंबर हो, माइनस प्लस के बारे में सोचो ही मत, है ना, पॉजिटिव ही आएगा, पावर इवन नंबर पॉजिटिव ही होगा। थ्री इंटू टेन का पावर माइनस थ्री, इसको यूजुअल फॉर्म में लिखना है, तीन को पीछे ले चलना है, तीन digit, zero point zero zero three. Five number, five point three two into ten का पावर माइनस फोर, इसको यूजुअल फॉर्म यहाँ से चार डिजिट पीछे जाएगा, दो तो है ही, दो हटाना है, एक और हो जाएगा, तो zero point zero five एक मिनट, पावर में यहाँ पे है ना, तो यहाँ तो है ही, तो तीन है पीछे ले चलो, एक दो तीन, और ये आ गया फाइव थ्री टू, ये हो जाएगा इसके आंसर। तो यहाँ पे हमने आपके एक्सरसाइज के साथ साथ इस चैप्टर को कंप्लीट कर दिया और सारे एक एक क्वेश्चन पर आया है। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सपोनेंट के साथ। हम लोग अगला चैप्टर जो है स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट पढ़ेंगे। तब तक के लिए थैंक यू.